हेलो योगीस, Krishna Astra Yoga में आपका बहुत बहुत स्वागत है। Krishna Astra Yoga आपके फ्यूचर को ध्यान में रखते हुए, आपके टारगेट को ध्यान में रखते हुए, आपको नेट jrf की तैयारी करवाते हुए आपको अपने लक्ष्यों तक पहुंचाने में काफ़ी मदद करने वाला है। तो Krishna Astra Yoga को अधिक से अधिक शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें, जिससे कि वो भी अपनी स्टडी को अच्छे प्रकार से कर पाएँ। कुछ ऐसे गरीब बच्चे हैं जो पैसे न होने के कारण पढ़ाई नहीं कर पाते हैं और अपने सपनों को पूरा नहीं कर पाते हैं, तो उन सपनों को वो पूरा कर सकें, अपने लक्ष्यों को पा सकें, तो आप उनका भी जरूर सहयोग करें। तो Krishna Astra Yoga आपको UGC NET के पेपर 1 और Paper -2 की तैयारी करवाएगा। साथ ही साथ Paper -2 में हम योग सब्जेक्ट से रिलेटिव जितने भी क्वेश्चन आएंगे हम उसको सोल्व करवाने का प्रयास करेंगे। साथ ही साथ जो हमारा टारगेट होने वाला है वो जून 2024 में आपको क्लियर करना है और अपने सपनों को पाना है। Krishna Astra Yoga का मोटिव क्या है? उत्तिष्ठ जाग्रत प्राप्य वरा निबोधत। उठो, जागो और लक्ष्य प्राप्ति तक बिल्कुल भी रुको नहीं। जब तक आप उठोगे नहीं, जब तक आप प्रयास नहीं करोगे, तब तक आप अपने लक्ष्यों को पा नहीं पाओगे। मन में कभी-कभी डीमोटिवेशन आएगा, तब भी आपको डीमोटिवेट न होते हुए अपने आप को मोटिवेट करना है और आपने जो सपना देखा है उन सपनों पे काम करते हुए आपको कंसिस्टेंसी लगाते हुए आपको अपने लक्ष्यों को पाना है और अपने माँ-बाप के सपनों को पूरा करना है कि वो किस प्रकार से आपको काफ़ी कड़ी मेहनत करते हुए आपको पढ़ाने का काम कर रहे हैं। तो जो हमारा टीचिंग स्किल होने वाली है वो हमारी हिंदी और इंग्लिश में टीचिंग स्किल होगी। साथ ही साथ हम पेपर 1 और Paper -2 की भी तैयारी करवाएंगे। आ, वीकली मॉक टेस्ट होने वाला है जो कि एक बार हो चुका है। PYQ जो कि कुमार भरत सर और तलवीर सर के द्वारा, आ, प्रोवाइड किया जाएगा और उनके सहयोग के माध्यम से आपको टीचिंग करवाई जाएगी। साथ ही साथ आपको अपने फ्यूचर के लिए 1 घंटे देना है। यदि आप अपने फ्यूचर के लिए 1 घंटे नहीं दे पा रहे हो तो आप भविष्य में अपने सपनों को कभी भी पूरा कर पाओगे। सिर्फ सपने सपने ही बने रह जाएंगे, वो साकार नहीं हो पाएंगे। तो आपको निष्काम कर्म करते हुए, यानी फल की इच्छा न करते हुए आपको सिर्फ कर्म कर करते जाना है और जितने आपके पास टाइम है उसी टाइम में आप यूटिलाइज करते हुए आपको आगे बढ़ जाना है। लेक्चर होने वाले हैं टू द पॉइंट, इसमें ज़्यादा आपको बढ़ा चढ़ा के बातें नहीं कही की जाएंगी। सिर्फ आपको छोटे-छोटे शब्दों में टीचिंग करने का प्रयास किया जाएगा जिससे कि आप अपने लक्ष्य को पा जाएं। साथ ही साथ जब कभी भी आपके पास टाइम हो तो आप अपनी लर्निंग को स्टार्ट कर पाएँ। सिर्फ आपको एक बार अपने लिंक को क्लिक करना है जो कि यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा।
और आपको हैप्पी रह के प्रैक्टिस करनी है। तो चलते हैं, आज का जो टॉपिक होने वाला है हमारा फर्स्ट यूनिट जो कि सेकंड पेपर से रिलेटिव है, उसमें हम बात करने वाले हैं स्वामी विवेकानंद के जीवन के बारे में। उनसे भी काफ़ी क्वेश्चन आ चुके हैं और आने आने की संभावनाएं बनती हैं। तो हम बात करते हैं स्वामी विवेकानंद के जीवन के बारे में। तो स्वामी विवेकानंद का जन्म 12 जनवरी अठारह ईस्वी को कोलकाता में हुआ था। तो यदि क्वेश्चन में आ जाए कि स्वामी विवेकानंद का जन्म कब हुआ था तो आपको ज़रूर याद रखना है क्या 12 जनवरी अठारह ईस्वी को कहाँ हुआ था, कोलकाता में हुआ था। तो इनके बचपन का नाम क्या था? इनके बचपन का नाम नरेंद्र नाथ दत्त था। इनकी माता का नाम भुवनेश्वरी थी, जो इनकी माता इन्हें काफ़ी प्यार दुलार करती थी और इन्हें प्यार से वीरेश्वर के नाम से पुकारते थे। इनके पिता का नाम क्या था? इनके पिता का नाम विश्वनाथ दत्त था, जो कि कोलकाता में ही क्या थे, वो एक वकील थे, उच्च न्यायाधीश न्यायालय में काम करते थे, अधिवक्ता थे। तो अब हम बात करने वाले हैं इनकी शिक्षा के बारे में, इन्होंने कितनी एजुकेशन गेन की। जो इनकी प्राइमरी एजुकेशन हुई थी, प्राथमिक शिक्षा हुई थी अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में, जब वो आठ वर्ष थे तो उन्होंने मेट्रोपॉलिटन शिक्षा संस्थान में एडमिशन इन्होंने ले लिया। फिर इसके बाद अठारह सौ उन्यासी ईस्वी में प्रेसिडेंसी कॉलेज जो कि कोलकाता में स्थित है, वहाँ पे उन्होंने एडमिशन लिया। जब वो बैचलर कर रहे थे तो उनका रुझान स्पिरिचुअलिटी के क्षेत्र में काफ़ी बढ़ता गया, इंटरेस्ट बढ़ता गया और वहाँ पे उन्होंने बहुत सारी नॉलेज गेन की और स्पिरिचुअल लाइफ में काफ़ी ग्रोथ किया। अब हम बात करने वाले हैं स्पिरिचुअलिटी के बारे में, स्पिरिचुअल लाइफ उनकी कैसी थी। तो विलियम हेस्टी और विलियम वर्ड्स वर्थ की इन्होंने कविता पढ़ी, तो वहाँ पे लिखा हुआ था कि दक्षिणेश्वर में एक काली मंदिर है जहाँ पे रामकृष्ण परमहंस जी रहते हैं। उन्होंने ईश्वर को देख लिया है, उन्होंने ईश्वर का साक्षात्कार कर लिया है। जब उन्होंने इस बात को देखा, उन्होंने इस चीज़ पे ध्यान दिया, तो उनका भी मन हुआ कि मुझे भी रामकृष्ण परमहंस जी से मिलना चाहिए और उन्होंने यह दृढ़ निश्चय कर लिया कि मुझे मिलना है तो मिलना है। तो अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में वो रामकृष्ण परमहंस जी से मिले। जब वो वहाँ पे मिले, उनसे मिले, तो उन्होंने एक प्रश्न किया, क्या आपने सच में ईश्वर को देखा है? तो हंसते हुए रामकृष्ण परमहंस जी ने क्या उत्तर दिया, हाँ मैंने भगवान को देखा है, जैसे मैं आपको देख रहा हूँ उसी प्रकार से मैं भगवान को भी मैंने देखा है। तो जब उनकी बातों को उन्होंने इतनी क्लैरिटी से सुना, तब उन्हें विश्वास हो गया, तब उन्होंने भी ठान लिया कि मैं भी अपने लाइफ की स्पिरिचुअलिटी में लेकर जाऊंगा और ईश्वर का साक्षात करूंगा।
जब रामकृष्ण परमहंस जी से मिले, इन सब चीज़ों के बारे में बातें हुई, तब स्वामी विवेकानंद जी ने रामकृष्ण परमहंस को अपना गुरु मान लिया और उन रामकृष्ण परमहंस ने ही नरेंद्र नाथ जी को यानी स्वामी विवेकानंद जी को संन्यास की दीक्षा दी। अब हम बात करने वाले हैं दर्शन। तो इनका आधुनिक दर्शन और राजयोग था। इनका ध्येय सूत्र है उठो, जागो और तब तक नहीं रुको जब तक कि लक्ष्य प्राप्त न हो जाए। इन्होंने काफ़ी समझाने का प्रयास किया, यदि आपको अपने लाइफ में कुछ करना है तो उसके लिए आपको जागना होगा, उठना होगा, हमेशा सतर्क रहना है, अवेयर रहना है, कभी भी अपने लक्ष्य को भूलना नहीं है। यदि आप अपने लक्ष्य को भूल जाते हैं तो आप कभी भी जीवन में आगे नहीं बढ़ पाएंगे। तो इनका ध्येय सूत्र जो है उठो, जागो और लक्ष्य प्राप्ति तक आपको बिल्कुल भी नहीं रखना है। तो इस बात को आपको ध्यान रखनी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट इनका ध्येय सूत्र है, आप उस पर जरूर फोकस करिए। मुख्य तिथियां क्या हो सकती है जो इम्पोर्टेंट डेट्स हैं, तो आपको ध्यान रखना है कि 12 जनवरी अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में कोलकाता में स्वामी विवेकानंद जी का जन्म हुआ था, काफ़ी ज़रूरी है। अठारह सौ छियासी ईस्वी में इन्होंने वराह नगर मठ की स्थापना की थी। तो इन्होंने किस मठ की स्थापना की थी? वराह नगर मठ की स्थापना की थी अठारह सौ छियासी ईस्वी में। अब बात हम करने वाले हैं जो पहला विश्व सम्मेलन हुआ था, धर्म सम्मेलन शिकागो में हुआ था, वो कब हुआ था? 11 सितंबर अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में फर्स्ट शिकागो सम्मेलन हुआ था, वहाँ पे उन्होंने स्पीच को दिया था। और जो सेकेंड सम्मेलन हुआ था, विश्व धर्म सम्मेलन हुआ था, वो कब हुआ था? 27 सितंबर अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में हुआ था और वहाँ पे उन्होंने अपने अंतिम स्पीच को दिया था। और उन्होंने वहाँ पे अठारह सौ चौरानवे ईस्वी में ही न्यूयॉर्क में वेदांत समिति की स्थापना की। जब एक महान विभूति जन्म लेते हैं तो उनकी भी तो मृत्यु होती है, क्योंकि मृत्यु तो संसार का नियम है ना। तो उसी प्रकार से विवेकानंद जी ने महासमाधि कब धारण की? 4 जुलाई 1902 ईस्वी को लगभग रात 9 बजे के करीब ही इन्होंने महासमाधि को भी इन्होंने धारण कर लिया। अब हम बात करने वाले हैं कि स्वामी विवेकानंद की विदेश यात्रा के बारे में। तो इन्होंने काफ़ी देशों में यात्रा की थी, जो कि यहाँ पे मेंशन किया गया है, ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है लेकिन आपको पढ़ना जरूरी है। तो स्वामी जी ने Italy, England, Rome, New York, यूनान, जर्मनी, फ्रांस, वियना, वल्कान, मिस्र, श्रीलंका आदि प्रसिद्ध देशों के विभिन्न शहरों की भी यात्राएं की।
जब इन्होंने विदेश यात्रा की तो इन्होंने भारत भ्रमण भी तो किया होगा ना। तो हम बात कर लेते हैं कि इन्होंने भारत भ्रमण में कहाँ कहाँ और किस प्रकार की यात्राएं की। तो इन्होंने 1888 से लेकर के अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में इन्होंने भारत के विभिन्न गांव, शहर, प्रांत प्रांतों की यात्राएं की। इन्होंने किसी भी कोने को नहीं छोड़ा, इन्होंने हर जगह अपनी यात्राएं की। स्वामी विवेकानंद ने एक परिव्राजक के रूप में दो पसंदीदा पुस्तकों Bhagavad Gita, the imitation of Christ के साथ पाँच वर्ष तक भारत में व्यापक रूप से यात्राएं की। जब स्वामी विवेकानंद पाँच वर्षों तक भारत में भ्रमण कर रहे थे तो उनकी काफ़ी इंटरेस्टिंग दो बुक थी जो कि भगवत गीता थी, द इमिटेशन ऑफ क्राइस्ट थी, उनको साथ में लेकर के भ्रमण किया करते थे। और और स्वामी विवेकानंद जो कि अमेरिका में दो वर्षों तक वहाँ पे उन्होंने रहा और वहाँ पे रहते हुए उन्होंने अठारह सौ चौरानवे ईस्वी में न्यूयॉर्क वेदांत सोसाइटी की स्थापना की, जो कि हमने इम्पोर्टेंट जो डेट्स थी उनमें हमने देख लिया है। अब हम बात करने वाले हैं कि जब इन्होंने इतनी सारी चीज़ें कर दी तो इनके शिष्य कौन थे, इनकी पुस्तकें क्या थी, इन सब चीज़ों के बारे में भी हम बात करने वाले हैं। तो इनके जो प्रमुख शिष्य थे यानी डिसाइबल थे, वे थे अशोकानंद, विरजानंद, परमानंद, बहन निवेदिता। जब वो अमेरिका गए हुए थे तो उनकी शिष्या बहन निवेदिता जी बनी हुई थी, तो इस पर ध्यान रखिएगा। अब बात करते हैं कि स्वामी विवेकानंद ने योग के कितने प्रकारों को माना है। तो स्वामी विवेकानंद जी ने योग के चार प्रकारों को माना है। भक्ति योग, जिसे हम कहते हैं पाथ ऑफ इमोशन, जहाँ पे हमारा मन भक्ति में लग जाए, हमारे अंदर प्रेम की भावनाएं उत्पन्न हो जाए ईश्वर के प्रति, पेड़ पौधों के प्रति, संसार के प्रति, और हम अपने आप को उसके प्रति समर्पित कर दें, वही भक्ति योग है। ज्ञान योग, जिससे हम ज्ञान को प्राप्त करें, ज्ञान द पाथ ऑफ नॉलेज. और साथ ही साथ इन्होंने कर्म योग की भी बात की है। कर्म योग आपको निष्काम कर्म करते हुए आपको अपने जीवन में आगे बढ़ना है और आपके कर्मों की जो के द्वारा जो आपको फल मिल रहा है उसे, उसके प्रति आपको अटैचमेंट बिल्कुल भी नहीं रखना है। राजयोग, जो कि बहुत ही ऊंचे लेवल का योग है, जिसे हम राजयोग कहते हैं, जो कि हमें समाधि तक ले जाने में काफ़ी मदद करता है। स्वामी विवेकानंद जी ये भी कहते थे कि अभ्यास से योग आता है, योग से ज्ञान आता है, ज्ञान से प्रेम आता है और प्रेम से आनंद आता है। जब आप डेली प्रैक्टिस करते हो, या तो आप नेट जे आर एफ की तैयारी कर रहे हो, या तो आप अपने नॉलेज को इन्हांस कर रहे हो या लोगों से बातें कर रहे हो, उसमें तो हम एफर्ट कर रहे हैं, डेली हम प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो उसमें भी योग आ जाता है। जब योग आ गया तो ज्ञान तो जरूर आएगा। यदि आप डेली प्रैक्टिस करोगे, डेली आप अभ्यास करोगे, तो उससे जो आपको एक्सपीरियंस मिलेगा, जो ज्ञान मिलेगा, उससे लोगों का भला होगा, जिसे हम कहते हैं ज्ञान से प्रेम आता है, लोगों के प्रति प्रेम की भावनाएं बढ़ेंगी, सभी लोग आपके लिए एक समान हो जाएंगे, किसी के प्रति राग, द्वेष और घृणा की भावनाएं बिल्कुल भी नहीं होगी। जब प्रेम आ गया तो संसार से आनंद भी मिलेगा। तो आपको इस लाइन को काफ़ी अच्छे से ध्यान रख लेना है कि अभ्यास से योग आता है, योग से ज्ञान आता है और ज्ञान से प्रेम आता है। और जब प्रेम आ गया तो आनंद अपने आप ही आ जाएगा। कहते हैं ना, आनंदम ब्रह्मेति विजानात, आनंद ही ब्रह्म है। आप जिस चीज़ में अपने आप को तल्लीन कर लोगे, पढ़ाई में, अपने कार्यों में, माता पिता की सेवा में, तो उसमें ही आनंद आने लगेगा। लेकिन उसमें क्या होना चाहिए, निस्वार्थ भाव हो, तभी उस आनंद का जो रस है ना, आपको मिल पाएगा। Thanks for watching. आप बहुत बहुत धन्यवाद, आपने इस वीडियो को देखा और अपने लाइफ में आगे बढ़ने के लिए आपने अपने आप को समय दिया। तो Krishna Astra Yoga को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और जितना हो सके उतना शेयर करें, जिससे कि गरीब बच्चे भी अपनी स्टडी को अपने जगह रोके ना, वो धीरे धीरे आगे बढ़ते रहें और अपने टारगेट को, अपने माँ बाप के सपने को पूरा कर पाएँ। Thank you.